नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel HEADWORD ENGLISH CLASSES में। आज की जो हमारी पोएम है वो है नोबल नेचर। और नोबल नेचर को करने से पहले हम इसके पोइट हैं जो Ben Jons-, Ben Jonson, उनके बारे में थोड़ा जानेंगे। Ben Jonson सिर्फ पोइट नहीं कहेंगे हम इनको, ये English Literature में प्ले रिट के नाम से जाना जाते हैं, ज़्यादा जाने जाते हैं प्ले रिट के नाम से। प्ले रिट मतलब ड्रामाटिस्ट, नाटककार के नाम से ज़्यादा जाने जाते हैं ये। और शेक्सपियर के सक्सेसर भी कहा जाता है इनको कि शेक्सपियर के बाद जो सबसे बड़े ड्रामाटिस्ट थे शायद तभी जस्ट बाद तो Ben Jonson ही थे। अगर बाद की बात करें तो और भी कई ड्रामाटिस्ट आए हैं। तो Ben Jonson का जो जन्म था वो हुआ था जून में, जून फिफ्टी सेवेंटी टू में, और इनकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी 1637 में। इनकी लाइफ के बारे में ज़्यादा जानने को नहीं मिलता, हालाँकि इतना मिला है कि इनके जो फादर थे वो एक्सपायर हो गए थे, बहुत छोटे थे जब ये बहुत ही छोटे थे तब इनके पिता एक्सपायर हो गए थे। इनकी माता के द्वारा दूसरी शादी कर ली गई थी। ज़िंदगी इनकी जो थी वो बहुत टिपिकल थी, एक मजबूरियों से भरी ज़िंदगी इन्होंने जी। लेकिन इनका जो राइटिंग का एरिया था वो भी शुरू हो गया और 1597 में इन्होंने क्या कर दिया था ना, अपनी जो राइटिंग थी वो शुरू कर दी थी। अब इनके जो बहुत प्रसिद्ध वर्क हैं, बहुत ही फेमस जो वर्क्स हैं, वो हम यहाँ पे उनके नाम पढ़ रहे हैं और हो सके तो इनके नाम आप याद रखना, क्योंकि अगर Ben Jonson की बात करें तो Ben Jonson की बात करते समय the Alchemist, Bartholomew Fair, Cynthia's Revel, Every Man in Humour, ये लिखा था इन्होंने फिफ्टीन नाइनटी, अ, नाइनटीन एट और 1919 के बीच, 1598 से 1599 के बीच इन्होंने लिखा था। बहुत प्रसिद्ध है। जब कभी भी बात हो Ben Jonson की तो Every Man in His Humour, इस जो प्ले की बात सबसे पहले हो जाती है। The mask बहुत ही हिट था इनका, the Masque of the Blackness. तो ये कुछ उनके वर्क हैं, ये जो प्रसिद्ध उनके जो ड्रामा है उनकी बात हम यहाँ पे कर चुके हैं, प्रसिद्ध हैं, इनको याद रखना। अब हम चलते हैं हमारी पोएम नोबल नेचर के ऊपर। बहुत ही अच्छी कविता है और इस कविता के अंदर क्या है कि एक व्यक्ति, एक जो व्यक्ति है वह कैसे नोबल हो सकता है, कैसे उदार हो सकता है, कैसे महान हो सकता है, उसकी बात की है। और इसके लिए क्या किया है पोइट ने, दो एग्जाम्पल लिए हैं। एक एग्जाम्पल लिया है ट्री का और एक एग्जाम्पल लिया है लिली का। ये दो एग्जाम्पल पोइट ने यहाँ पर लिए हैं, लिली का और जो ट्री है, उन दोनों के एग्जाम्पल लेके बताया है, उनमें फ़र्क करके, डिफरेंस करके कि देखो व्यक्ति कैसे महान हो सकता है और अपने ज़िंदगी को वो कम समय में भी महान बना सकता है अगर वह अपने जो डीड्स हैं, अपने जो कार्य हैं, कर्म है, सही ढंग से करता है तो उसकी जो लाइफ है वो बेटर हो सकती है, अच्छी बन सकती है। कैसे? कवि कहता है कि it is not growing like a tree in bulk doth make man better be, or standing long an oak three hundred year to fall a log at last dry bald and sere. क्या कहता है कवि यहाँ पर? कहता है कि it is not growing like a tree in bulk doth make man better be. कहता कि एक पेड़ की तरह बढ़ना, एक पेड़ की तरह बढ़ना, पेड़ कैसे बढ़ता है? It is not growing like a tree. कहता है कि व्यक्ति को ऐसे नहीं बढ़ना चाहिए जैसे कि एक पेड़ बढ़े, या फिर एक पेड़ की तरह बढ़ना व्यक्ति को कभी भी बेटर नहीं बना सकता। बेटर मतलब अच्छा नहीं बना सकता या उदार नहीं बना सकता कि एक पेड़ की तरह बढ़ना। एक पेड़ कैसे बढ़ता है? इन बक, पेड़ बढ़ता है, बक मतलब एक ह्यूज विशाल आकृति में एक पेड़ बढ़ता है, और इस तरह से कोई व्यक्ति विशाल आकृति में बढ़ रहा है या फिर एक ओक के पेड़ की तरह, और स्टैंडिंग लॉन्ग एंड ओक, और एक ओक के पेड़ की तरह 300 साल तक भी इस धरती पर रह जाए तो भी वो क्या हो सकता है, अपनी ज़िंदगी को बेटर नहीं बना सकता, अपनी ज़िंदगी को कंपैरेटिवली अच्छा नहीं बना सकता। अंत में ऐसा जीवन क्या होएगा? कहता कि to fall a log at last dry bald and sere. देखो कवि यहाँ पे हमें क्या कह रहा है कि एक पेड़ की तरह नहीं बढ़ना चाहिए एक विशाल आकृति में। ऐसा बढ़ने से भी हमारा जीवन है जो महत्वपूर्ण नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है कि हम एक ओक की तरह 300 साल तक खड़े रहें, और ओक के साथ क्या होता है, ओक क्या होता है कि अंत में वो 300 साल तक रहकर भी लोगों के मनों में अपनी जो छवि नहीं बना पाता, और 300 साल के बाद वो क्या हो जाता है, लास्ट में लॉग, लॉग होता है सूखी लकड़ियाँ, कि लास्ट में वो सूखी लकड़ियों के रूप में गिर जाता है, सिकुड़ जाता है, ड्राई हो जाता है, बिल्कुल ही उसकी पत्तियाँ जो ख़त्म हो जाती हैं और सिकुड़ कर वो नीचे गिर जाता है, और गिर कर उसकी जो टहनियाँ होती हैं वो लॉग में बन जाती हैं। लॉग मतलब जलाऊ लकड़ी के रूप में बन जाती है। देखो 300 साल तक खड़ा रहने के बाद भी अंत में क्या हुआ, गिर गया, सूख गया, बिल्कुल पत्तियों से रहित हो गया और सिकुड़ गया। कि 300 साल तक रहने के बाद भी उस पेड़ ने लोगों के मन में अपनी छवि नहीं बनाई। उसी तरह से अगर आप भी एक विशाल ज़िंदगी जीते हो तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप लोग, लोगों के मन में अपनी छवि बना पाओगे, लोगों के मन में अपना जो छवि को वो ठहरा दोगे, है ना। कैसे अगर आप एक ओक की पेड़ की तरह जीते हैं तो क्या करना चाहिए? वो कहता है ज़िंदगी को बदलो, ज़िंदगी को ठहराव दो, और ठहराव दे के क्या करो, कुछ अच्छा करो जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी छोटे समय तक की जी के आप क्या करो, लोगों के मन में अपनी छवि बना पाओ, अपने कर्मों का जो छवि है वो लोगों के मन में बन जाए, है ना। ऐसी कुछ करो। तो ऐसा कौन कर सकता है? तो उसको उसके लिए वो एग्जाम्पल देता है, कहता करता है ना, a lily of a day is fairer far in May, although fall, although it fall and die that night, it was the plant and flower of light. मैं यहाँ तक पढ़ता हूँ। क्या कहता है कवि? कहता है कि देखो, अपनी ज़िंदगी को अच्छा भी बनाया जा सकता है, अपनी ज़िंदगी को बहुत बढ़िया बनाया जा सकता है। कहता है लिली देखो, a lily of a day, कि एक लिली एक दिन तक ज़िंदा रहती है, although it fall and die that night. कहता है कि ये दिन को क्या होता है, इसका जो फूल है वो खिलता है और रात को क्या हो जाता है, इसका फूल है जो सिकुड़ जाता है, वो झड़ जाता है। लेकिन it fairers far in May, लेकिन एक रात का फूल हमारी जो मन में है ना, वह मई के अंत तक रहता है। कि अपने जैसे गुलाब है, गुलाब अब मई में क्या होते, ख़त्म होने शुरू हो गए, लेकिन गुलाब दो तीन दिन बाद क्या होता है, झड़ जाता है। लेकिन झड़ने के बाद भी वो उसकी जो खूबसूरती है पूरे साल तक हमारे मन में रहती है। अगर किसी खूबसूरत फूल की बात करें, कमल और गुलाब दो ही मन में पहले आते हैं। तो उसी तरह से ये दोनों के दोनों जो एग्जाम्पल यहाँ पे लिए हैं, ऑक, ये भी एक क्या है, वेस्टर्न ट्री है, और ये जो लिली है ये भी क्या है, एक वेस्टर्न फ्लावर है। तो दोनों के दोनों एग्जाम्पल उस एरिया से लिए गए हैं, वेस्टर्न एरिया से। तो कहता है कि लिली एक दिन में खिली, एक दिन उसी रात झड़ गई, झड़ने के बावजूद उसकी जो खूबसूरती है मई के अंत तक मनों में रहती है। कहता है कि it was the plant and flower of light. कहता है कि ये एक ऐसा पौधा है, ऐसा फूल है जो किसका फूल है, उम्मीद का फूल है, लाइट का, प्रकाश का फूल है, है ना। तो उसी तरह से आप भी क्या करो, आप भी अपनी ज़िंदगी को चाहे एक दिन जियो, लेकिन उस ज़िंदगी को क्या करो, बेटर बनाओ, अच्छा बनाओ, अच्छे कर्म करो, अच्छा काम करो, कुछ ऐसा करो दुनिया में कि जिसकी छाप यहाँ पर बनी रहे, है ना। जैसे कि लिली ने अपनी छाप छोड़ी और उसकी जो सौंदर्य है वह मई तक मनों में रहा।
In small proportion we just beauties see and in short measure life may perfect be. कहता देखो यहाँ पे कहता कि यहाँ पे कह रहा था ना कि एक व्यक्ति लंबी उम्र जी के भी अपने जीवन को महत्वपूर्ण नहीं बना सकता, और यहाँ पे वो क्या कह रहा है, कहता कि इन स्मॉल पोर्शन, कहता कि छोटा जीवन जीकर भी, भी हम क्या कर सकते हैं, we just beauty सी, छोटा जीवन जीकर भी हम क्या कर सकते हैं, सुंदरताओं को देख सकते हैं। And in short measures life may perfect be. उसी तरह से जिस तरह से लिली के छोटे जीवन में हम उसकी सुंदरता को देख पाए, है ना, उसी तरह से अपने भी शॉर्ट ज़िंदगी के अंदर, छोटी ज़िंदगी के अंदर हम हमारे जीवन को परफेक्ट बना सकते हैं, पूर्ण बना सकते हैं लिली की तरह, ना कि एक ओक की तरह 300 साल खड़े होकर। तो इस तरह से कवि ने दो एग्जाम्पल लिए हैं, एक ओक का और दूसरा लिली का। इन दोनों के एग्जाम्पल में उसने ये बताया है उदाहरण देकर दोनों का कि व्यक्ति को क्या करना चाहिए, अपना जीवन है जो बेटर बनाना चाहिए। आप चाहे थोड़ा जीवन जियो, लेकिन आप उस जीवन को अच्छा बना सकते हो। और बना कैसे सकते हो, वो अपने कर्मों से, अपने कार्यों से, है ना, और अपनी जो प्रेजेंटेशन है, आपकी प्रस्तुति है, आप किस तरह से लोगों के सामने रखते हो, आप किस तरह से कुछ ऐसे वर्क करते हो, ऐसे काम करते हो जिसकी वजह से कि आपकी दुनिया में पहचान बनी रहे। ऐसा करने के लिए ये जो पोएम है वो हमें प्रेरणा देती है, पॉजिटिविटी से भरी हुई है और उम्मीद है आप इस पॉजिटिविटी का लाभ लेंगे। धन्यवाद।